हाई नी तेरा कुंगा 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 क चॉक मार्केट एरिया दिखाऊंगे और काफी फेमस ये मार्केट है इमाम बाड़ा जो लगनाउ का है बहुत ही फेमस है उससे सिर्फ तीन किलो मिटर दूर पे है ये और आप बहुत ही इसली यहाँ पहुत सकते हो और रोड पर आपको इस तरह से गेट दिखेगा इसको क्र आप होती है वह बंद होती है तो लाइक 30-40 परसेंट ही मार्केट खुली भी थी और सारी शॉप्स बंद थी और आगे आप वीडियो में देखोगी क्या-क्या मिलता है इस फाली मार्केट में इस तार्टिंग क्या इनने यह फोर फृत्तिंगी रगेंगे याप को यह सब फृत्ति की रेंड मेंगे बजाओ कर दर्लटेजेए मैंधा में सब्सुन की रिए कांवर्ण में सेर्टिंगे याइंक साफ यह से पुरी फुलस्तीने से लवाई देख रही है पुरी फुलस्तीने होगी है यह किस रेंड में है यह हाली कुलता है सत्रासो रुपटा है इसमें कलर आप कोई मिल जाएंगे पेओ जब तक चाहें कलर पर दो उसके बाटारी हो जाएगी देखिया काम चाहिए किस रेंड में है 1350 क कि एंटाइटर कर देखिया 500 रुप मेंचे क्लर प्लाइक पिसलिए प्लाइक आपको जाएंगे लिख आपक्ति प्राइख वर्ण जैक देख यह कि पांघ्र देख आपक्कर जाएंगे जाए बड़ेतर तक आपकोज पुल आपकोशी में बाटा जयाएं यहां पर लखनाओ की जो यह मार्केट थी यहां पर 450 से ही कुरतियां स्टार्ट थी mostly शॉप में यही था साड़े 400 बोलते हैं आप जब जादा कुछ लोगे तभी बारगनिंग करेंगे एक दो पीस के लिए नहीं कम करते हैं जितनने उच्छा काम लोगे उतनте ही जदा रेड़ होगा जितने मल्टी क्लार की धागी यूज होगे उतने ही जदा ही जदा होगा और एक जो दूसरा ट्रेंड में बहुत जदा है वो है गोटा पट्टी के साथ लंखना होगी काम तो इस तरह के प्लाजो बहुत अच्छे थे पर इनके रेड़ भी बहुत अच्छे थे 750 के करीब था कलर में और वाइट लोगे तो 950 तक और इसमें कोई जादा बहुत गहरा नहीं था पर फिर भी और इस तरह के प्लाजो अगेरा भी एवेलेबल हैं काफी जादा मार्केट में और ये भी 450 के खरीब स्टार्ट है और ये सारे 550 के रेंच में कुड़े थे और ये जो कुड़े इनका फैबरिक थोड़ा सा मिक्स वाला था प्यूर कॉटन नहीं था और ये रियॉन कपड़े पे भी था और भी अलग दूसरे कपड़ों पे भी आपको मिल जाएगा और ये लेयर वाली फ्रॉक जो बहुत जादा चल रही है आजकर उस पे भी था और ये एक फ्रन्ट में शॉर्ट और बैक साइड लॉंग होता है उस टाइब की एलाइन कोरती थी और इनका 850 रेट था पर ये अब जितने हैवी कपड़े पे लोगे उतनी मोटी कड़ाई होगी और जितने हलकी कपड़े पे लोगे उतनी ही फाइन कड़ाई होगी तो इस तरह से आपको मिल जाएगा मार्केट में पर रेट इनके बहुत ज़ादा है क्योंकि यह सारा हाथ का काम होता है और मशीन वाले वर्क वाले वो थोड़े कम में मिलेंगे मार्केट घूमने के बाद अब हम लोग जा रहे थे गूमती रिवर फ्रेंट पे और रास्ते में इस तरह से गेट नजर आएगा आपको और यह गेट है इमाम बाड़े का और टीवी वगरा में आप देखते होगे न लखनओ को दिखाते हैं तो एक घंटा घर दिखाते हैं या फिर यह गेट दिखाते हैं लखनाओं की पैचान होती है यह इमाम बाड़े की स्टार्टिंग एरिया है और इसको क्रॉस करती ही इमाम बाड़ा स्टार्ट हो जाता है और बहुत ही सुन्दर है अगर आपके पास टाइम हो तभी आप एक्स्प्लोर कर सकते हो और हमने सिर्फ बाहर बाहर से देखा था क् अगरा में गोमती रिवर फरंट देख और अब हम पाँच गे थे गोमती रिवर फरंट पे और यह बहुत ही अच्छा एक बगटी बड़ा पार्क है यहां पे पिकनिक के लिए बैस्ट है लंच वगएरा करने के लिए यहां का कोई टिकेट नहीं लगता कुछ भी नहीं है और आप देख सकते हो और बस यहां पे थोड़ी बहुत फोटो गेरा हमने ले थी और अगर आप लगना हूँ जाओ तो आप ज़रूर एक बार जाओ राजन राज रेस्टोरेंट में यहां की चार्ट बहुत ही ज़ादा टेस्टी है और बहुत ही अफॉर्डिबल है लाइ और बहुत ही टेस्टी था तो आप जरूर इसे ट्राइए करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मैं मिल दियो अपने नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाए